आदीजिया, am I visible or not? गुड़ी इवनिंग, गुड़ी इवनिंग, गुड़ी इवनिंग, एकदम जल्दी से क्लास पर आजाईए, एकदम जल्दी से क्लास पर आजाईए, सो गाईज, अब आपन एक गंटे पर भाई, आम मुंकिन है, देखे, आपन आपने जॉइनने एकदम जल्दी से आजाने, अगर कोई आप पर मेरे से पढ़ता है, फ्री वाले स्पेशल क्लास इस एटेंट करता है, तुझों गईज, उन्होंने अगर मॉक टेस्ट एटेंट किया आज मॉक मसाला है, मतलब क्या कर दिया? बहुत सारे mock test का fusion कर दिया hello everyone everyone hello जल्दी जल्दी से आ जाओ flash revision with spark 90 mcqs एकदम mock मसाला है आज एकदम mock मसाला है एकदम तेज भागेंगे एकदम तेज रेडी हो जाओ मतलब बोलते हैं भाईया ready turn on your beast mode man it's time to turn on your beast mode एकदम beast mode के on कर लो भाई एकदम जल्दी से एकदम जल्दी से on कर लो मैं comment सबका देख पा रहा हूँ 11 बज़े न क्या हो गया भाईया 8 से 9 ठोकेंगे भाई अब ठोकना चालू करेंगे 8 से 9 चलो भाई 90 mcqs ready हो तो आपको तो और पता ही है वहाँ पर अपन पोल करते हैं अपन वहाँ पर पोल करते हैं लिंक पर दे दिया गया description पर सौरव शर्मा की ID जाके follow कर सकते हो वहाँ पर special classes attend कर लो वहाँ पर जल्दी से आ जाओ वहाँ पर भी तो चलिए भाईया शुरू करते हैं अब आप बोल दिये तो भाईया शुरू करते हैं the new systematic hashtag बहुत repeat मिलेंगे क्योंकि यह सारे mock मसाला है I want की भाईया सबको यादो question number one question number one okay भाईया जैसी देखा Julian Huxley का नाम Julian Huxley का नाम देख्के क्या नाम आया जल्दी से बता दो Julian Huxley नाम देखा question number one Julian Huxley नाम देखती comment करो भाई मेरे comment Julian Huxley इधर it is fanatics और cladistics और numerical और biosystematics क्या था it is it is it is biosystematics so guys याद रगेगा जो systematics था जो उन्होंने new हो जा था उसका नाम था biosystematic question number two white tobacco mosaic virus TMV is a dash type of virus कौन से type का वाइरस था single stranded RNA virus कैसा था single stranded RNA virus and most interestingly जो आपका corona virus है वो भी single stranded RNA virus है चलिए इसी के साथ next question को ठोकते हैं एकदम question number three question number three tereidophyte differ from mosses या फिर bryophyte क्या चीज में मतला basically tereidophyte के पास ऐसा क्या चीज था जो bryophyte या moss के पास नहीं था is it independent gametophyte और well developed vascular system और archigonia or the flagellate spermatozoids जल्दी से बता दीचे question number three का क्या होता त्रीका होता number B वैया well developed vascular system जो teridophyte के पास था बिचारे के पास लेकिन उसके पास bryophyte भाया के पास नहीं था next question के तरफ प्यार से आगे बढ़ते question number four question number four which of the following statement is not true पहले आप लोग क्या करना गोला मार लो पहले यहां पर गोला मार लो भाया which of the following is not true एकदम भाई energy आ रही है तो आपको भी like करना है एकदम जोरो से भाई okay which of the following is not true मतलब गलत खोजना है गलत पहला statement दिया है cork cambium is also called as phelogen बोला है phelogen done cork is called as phelam उसके बाद क्या बोल दिया आपको बोल दिया secondary cortex को periderm बोलते हैं और बोल दिया तीनों को मिला के pheloderm बोलते हैं बताओ इस answer क्या होता फोर नमर का सब लोग A और 2 मार रहे हो चलो आओ मैं देखता हूं ध्यान से देखो जब तीनों layer को मिलाते हैं ना one two three तो इसको बोलते परिडर्म इसको बोलते हैं परिडर्म तो यह गलत हो गया और secondary cortex को बोलते हैं क्या बोलते हैं फेलो डर्म secondary cortex को फेलो डर्म बोलते हैं तो यह दो तो गलत हो गया आप क्या बचा cork cambium और cork याद रखी गए इसको कैसे याद रखते हैं देखो cork सबसे उपर का layer है ना cork is the अपर मुष्ट लेयर तो मतला आउटर मुष्ट तो कॉर्क का सबसे छोटा नाम रहेगा देखे गिन लीजे वान टू थ्री और फाइव सिक्स सेवन पहले कॉर्क आ गया उसके बाद और थोड़ा बड़ा उसका नाम क्या हो गया कॉर्क कैंबियम डाट इस वान टू थ्री फ इतना ही है ना हाँ चलिए तो नाइन लेटर्स का यह हो गया नाइन बेसिकली बोलते हैं उसके बाद क्या हो गया फैलम फैलो जैन और अंदर के तरफ फैलो डर्म होता फैलो डर्म को भी गिन लो भाई मेरे एक बार ठोड़ा कृपा करके वान टू त्री फो फाइव सिक्स गया ला फो को सैंब के त्व 24 मिला के क्या बोलते हैं नंबर क्या बोला जाता ओन साowym ग्या था सबको मिला एंसर क्चन और 5 question number 5 एक दम भाई टप टप करके रिविजन करने वाले हैं यह this is the fastest the function of the leg hemoglobin का मतलब oxygen scavenger दिमाग में आ गया oxygen scavenger मतलब वो क्या करता है nitrogenous enzyme को बचाता है oxygen से याद आ गया हो 5 का D question number 6 question number 6 आपको पूछा है micronutrient अब आप क्या कर सकते हो यहाँ दो तरीका micronutrient को याद रखने का एक macro को eliminate कर दो और एक क्या कर सकते हो आप जल्दी से बताओ एक micro को याद रख सकते हो चलो micro को याद रखने का एक short trick बता दू जल्दी से ठीक है लिखो लिखो Ferrari मैं क्यों मोड़ूं क्यों मोड़ूं ठीक है जिद भी नहीं चलेगी आ गया ना 1 2 3 4 5 6 7 8 आठ है ना micronutrient आठ micronutrient आगे तो इसका answer क्या होता है 6 का 6 का क्या हो जाता जल्दी बता दो देखो ध्यान से यह सी यू आ गया और यहाँ पर क्या आता देखो यहाँ पर mg mg is a macronutrient mg is a macro तो mg को हटा दो यहां से उसके बाद और क्या बचा यहाँ P is also a macronutrient और calcium is a macronutrient तो answer बचा 6 का A 6 का A है मेरे भाई लोग जिसने A नहीं मारा वो गलत कर दिया मेरे भाई question number 7 पर बात बड़ा question है लेकिन आप मेरे साथ खोजोगा answer ready steady go by carboxylation phosphorylation blah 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 दिया है एकदम जल्दी जल्दी खोजना है चलो आपन खोजते है photolysis of water पहले दे दिया इधर और क्या क्या दिया जल्दी जल्दी देखो पहले आप लोग answer बताओगे seven number का आप लोग बताने वाले हो जल्दी से बता दो बता रहे हो क्या photolysis of water को आप लोग क्या चीज़ से hit कर सकते थे comment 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 चाहिए मेरे को carboxylation तो rubis को मार दिया चलो ठीक है एक का 3 जैसे ठोक दिया तो answer आगया क्या answer आगया seven number का बी आगया answer आगया ना option को देखती आ गया question number अब eight पे चलते है question number eight बाई एकदम भागना है इन c4 pathway c4 pathway बोला है c4 pathway पे mesophyll cell is carried basically co2 fixation in mesophyll cell याद रखे दो cell होता है उपर वाला mesophyll नीचे का bundle sheet है न mesophyll cell पे सबसे पहले co2 fixation क्या कौन से enzyme से होता है eight का क्या होता eight का जल्दी बता दो eight का eight का ए पैप को याद रिखेगा पैप को ओके याद है ना पैप को सबको याद है पैप कार्बॉक्सलेज okay next question question number nine question number nine largest quantity of air largest quantity of air that can be expired मतलब ऐसे पहले आपक्सिमल इंस्पायर के ऐसे ऐसी हुआ ना इसको क्या बोल सकते है जल्दी जल्दी बताइए residual volume तो बोलेंगे नहीं total long volume आप बोलोगे नहीं क्योंकि आप तो खाली निकालने वाले को बोल रहा है कट गया अब बचा टाइडल वॉल्यूम या वाइटल कैपसिटी क्या होता इस कैंसर nine का क्या हो सकता चाल्दी बता दो nine का डी नंबर यास वाइटल कपासिटी क्योंकि आपको maximal inspiration effort के बाद बोला है है ना ओके question number 10 question number 10 आपको question पूछा गया है एक artificial pacemaker जब भी आप लोग नाम सुने हो pacemaker का basically pace मतलब क्या होता एक rhythm बना रहा है क्या बना रहा है सरजी एक rhythm बना रहा है cardiac arrhythmia अगर arrhythmia हो गया यह heart block हो गया आप उसको use करेंगे तो answer क्या बचा 5 जल्दी से बता दो 10 का answer आया 10 का C किसको नहीं समझ आया arrhythmia arrhythmia का meaning क्या होता है अब कभी अगर आपके doctor से कभी आप लोग पढ़ते वे देखो कि what is arrhythmia आप लोग rhythm को maintain करना समझ जाओगे इसी के साथ like हो जाना चाहिए नब्बे बच्चों का नब्बे like बनता है question number 11 question number 11 two example in which nitrogenous waste are excreted by uric acid ultimately uric acid कौन excret करता है uric acid एकदम easy question 11 number का जल्दी से बता दो uric acid कौन excret करता है टब से आना ची answer भाई 11 number लिख के बता वैसे नहीं 11 number लिखो उसके बाद बता दो जाल्दी से जाल्दी से बता दो भाया 11 number का क्या होता एकदम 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 क्या हो गया answer नहीं मिल रहा है क्या 11th का 11th का yes birds and lizards very easy they are uricotelic uricotelic question number 12 यह position of uric acid uric acid का crystal अगर joint में deposition हो जाए उसको क्या बोलते है sir उसको बोलते है गाउट question number 13 देखो मैं आपको एकदम revision करवा रहा हूं question number 13 अगर यह मज़ा आ रहा है ना तो like बनता और share बनता है तो this is known as ball and socket मतलब ऐसे basically यह ball है यह socket है एना ball and socket तो ऐसा कहा मिलता आपको जल्दी जल्दी देखो humorous और pectoral girdle दिख रहा है क्या भाईया दिखा यह नहीं देखो के बीच pivot joint होता है तो c का 2 होता c का 2 को ताला लगा दिया जाए तो 13 का a हो गया 13 का a yes question number 14 पर बाखते है question number 14 question 14 आपने एक person से मिला मानलो आपका बंदू है आपके बंदू के क्या होगा बड़े बड़े आख है ऐसे आपके बड़ी बड़ी हो गई वह बोल रहा है भाई मेर metabolism मतलब high metabolism उसके अभी high metabolic rate यह कब हो सकता है अगर मैंने बोल दिया high BMR BMR को कौन बढ़ाता है जल्दी से बता दीजे thyroxine और अगर तो फिर क्या होगे यह hyperthyroidism हो सकता है तो answer क्या मिलेगा या नहीं मिलेगा जल्दी से बताओ 14 का a 14 का a भाई जिसको समझ में आया बताओ य मतलब यह बिचार आपका overy बाबू है और यहां से आपका एक oocyte release होता है है ना वो क्या चीज़ करके release होता है जल्दी से बता दो 15 नंबर का बता दो मेरे को 15 का वो क्या चीज़ करके release होता है वो क्या करता है meiosis 1 उसका complete होता है लेकिन वो polar body अभी तक उसमें release नहीं हुआ रहता है समझ आया जो ओवम रहता है उसमें polar body अभी भी पढ़ा रहता है मतलब क्यों that's why that is called as secondary oocyte stage that's why that is called as secondary usage state, समझ आया, तो 15 का क्या हो जाता, 15 का हो जाता, number, number क्या हो जाता, जालदी से बताएए, जालदी से, जालदी से, जालदी से, क्या होगा, समझ मा आया क्या, okay B number मिला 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 meiosis 1 तो complete कर चुका है ठीक है meiosis 1 तो बिचार कम्पलीट कर चुका है समझ मैं आया next question के तरफ आगे बढ़ते है हाल का सा हाल का सा हाल का सा आगे okay chromosomal condition chromosomal condition in the turners in the turner syndrome turner की क्या होती है female होती है turners female होती है na उसमें बिचारे में क्या हो जाता है एक XO लिखते हैं उसमें XO तो क्या हो गया उस Cancer जल्दी से बता दीजी उस Cancer क्या हो सकता था ये कौन सा नंबर है 16 16 का क्या होता भाई मेरे 16 का 16 का D 44 Autosome और XO चलो आगे बढ़ते हैं 17 करते हैं 17 अभी भी हमारा 90 में बहुत बाकी है यह लीनियस लीनियस ने क्या दिया था 17 का Binomial Nomenclature very easy question Binomial Nomenclature question number 18 question number 18 आपने क्या बोला गया which of the following are found in extreme saline condition extreme saline condition पर क्या मिलेगा 18 नंबर का बता दो मिरको extreme saline condition में क्या मिलने वाला है एक दम जल्दी से बता दो एक दम जल्दी से बता दो यार okay extreme saline condition में कौन मिलता है जल्दी से बताओ जल्दी से comment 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 down क्या हो गया आँ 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 क्या होता वैया saline condition archi bacteria archi bacteria archi bacteria archi bacteria 18 का यह question number 19 question number 19 the protein coat around the virus is called as dash is cancer मिलेगा नहीं बता दे तो capsid और एक और important बात बताओ coronavirus also has a protein coat coronavirus का भी एक protein coat है चलिए आगे बढ़ते हैं question number 20 question number 20 in the round cell wall is absent in cell wall किसमें absent रहता है एक दम जल्दी से बताने का cell wall is absent in paneria mycoplasma nostoc aspergillus एक दम टप से comment करो एक दम टप से क्या होता 20 का क्या होता mycoplasma याद रहना चाहिए question number 21 question number 21 भाई मैं जित्ता speed करा रहा हो ना आपको एक शेयर करना बतता है एक शेयर करना बनता है बाई जल्दी से शेयर कर दो to which all the following factor RNA polymerase देखो initiation के लिए कौन से factor चाहिए यही बता दो initiation के लिए कौन से factor चाहिए जल्दी से factor बोला है इनिसेशन factor बोला है 21 का डी होता याद आया याद आया याद आया नहीं आया 22 number 22 हमारा भाई साब हमारा 22 number भाई साब आ गया cd4 receptor याद रखेगा cd4 receptors are present on helper t-cell ठीक है helper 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 t-cells helper t-cell और helper t-cell is related to dash जल्दी से बताइए 22 number का कि helper t-cell कौन से जगह से related है 22 number मैं बता देता हो क्या helper t-cell is related to aids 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 22 का A होता चलो जिस इसका गलत कर रहे हो सीखते जाना ठीक है 23 number question 23 प्यार से 23 सबसे ज्यादा बलता है बहुत बढ़िया वाली मिल्च ब्रीड कौन सी है Halston Friesian Halston Friesian Halston Friesian Halston Friesian 23 का C 23 का C जो जो चीज बोल रहा हूं memory based एक दम करवा रहा हूं 24 number organic farming भाई organic बोला है तो सारे organic चीज यूज़ करेंगे ना no chemical chemical organic farming तो chemical fertilizer नहीं होता question number 25 कौनिफर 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 मतला basically याद है कौनिफर बोला जाए temperate region temperate region are adapted to tolerate extreme environmental condition because of presence of basically क्या बोला है thick cuticle या फिर presence of vessel या broad hardy leaves या फिर superficial stoma जालदी से बता दो 25 का क्या होता 25 का A thick cuticle क्या होता सर जी thick cuticle चालो question number 26 winged pollen grains भाई ये तो आपको answer देना है ये अगर मेरा भाई answer नहीं दिया तो मेरा दिल तूट जाएगा इस बार winged pollen grains ये need 2018 गा question है this is need 2018 गा question ये मेरे भाई गलत मत करना शर्म आएगी मेरे को ऐसे भाई आप यहां पे जो instagram ना इस पर follow कर सकते हो मेरे को add them mr.medico जल्दी से बताईए जल्दी से 26 का क्या होता आरे रे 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 गिर के क्या जल्दी से आ ये 26 का क्या 26 का pegに आगे बंद़ते हैं 27 ऊब लिख दे या आजए आप आपको क्या बना रिकॉमिनेंट पहले क्या करोगे पहले आप तोड़ो के फिर langे फिर जोड़ों सभी Cleaving with endonuclease, joining with ligase सही बात है ना, सही बात है तो क्या बच्चे जल्दी से बता 27 का B, सही बात है ना यास 27 का B, आगे बढ़ते हैं एक और flash भाग के, एकदम जल्दी से 28 नमबर, भया Amensal बोल दिया, Amensal का कोई बंदा मेरे को sign लिख के दिखाएगा जल्दी से Amensalism का sign लिख के दिखादो मेरे को Amensalism का sign लिख दो जल्दी से टप से लिखो 28 नमबर का sign लिख दो मेरे को एकदम जल्दी से, भया अवाज अवाज सब सही है ना, एकदम सही है ना, अवाज अवाज, फाइन है ना, एकदम जल्दी से बताओ 28 अमेंसलिजम का अमेंसल जल्दी से बताए क्या चीज रॉंग हो गया जल्दी से बताए 28 का क्या होता एक स्पीशीज को क्या होता है एक बिचारे को क्या होता है नेगेटिव हो जाता है और एक को घंटा फरक नहीं पड़ता बोलते है भाईया उसको घंट is known as walking form, सब को याद है, नहीं है तो अपन याद करा दिया, अपन याद करा दिया, addiantum is known as walking form, अभी भी नभे में सिर्फ 29 हुआ है, अभी तीसवा number question, नभे के लिए, 30, अभी अपने को नभे पे भागना है, नभे, और कितने बजे के पहले, 9 बजे तक, 9 बजे तक लपेट देंगे नभे, लपेट देंगे भाई, जल्दी से करो, okay, which of the following is not correctly matched, not correctly matched, क्या बोला है, not, अब जल्दी से बता दो, clamidomonas unicellular flagellated, this is एकदम साही, laminaria flattened leaf like thallus, देखा है सबने, yes, chlorella is filamentous non-flagellated, this is also correct, but, इसमें गलत क्या, walvox is colonial form, but it is flagellated, यह non-flagellated नहीं होता, so guys, answer क्या निकला, 30 का D, 30 का D होगा, भया, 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 जिसने गलत क्या, change कर लो, भाई, देखो, that's why this revision is important, that's why this rapid revision, मतलब, spark के जैसा revision हो रहा है, भया, flash, बोलते हैं, एक्दम, बिजली की तरह, बिजली की तरह, question number 31, question number 31, which of the following features are common in silverfish, मतलब, ultimately, they are arthropods, they are arthropods, they are arthropods, तो arthropods के लिए क्या common मिलता है, जल्दी से बता दो, jointed appendages और chitinous exoskeleton, this is common, ना, चलो, आज आज़ा, mark कर देते, 31 का C, एक्दम, जल्दी से आने का, मज़ा और ना, मज़ा और नहीं आ रहा है, भया, मज़ा और तो एक like बनता है, एक like बनता है, जल्दी से like कर दो, एक्दम, जल्दी से like कर दो, अगर मज़ा आ रहा है, question number 32, which of the following is monoseous, monoseous का मतलब क्या होता है, बैया, bisexual के तरफ जा रहा है, है ना, mono, mono मतलब एक एकदम, monosius का मतलब क्या होता है, सार, bisexual, जैसी बोला, monosius, उसके बाद क्या answer निकल जाएगा, जालदी से बताओ, monosius, कैसे याद रखोगे, PM, परधान मंतरी, यारे, परधान मंतरी नहीं, pinus is monosius, याद रखने का, PM, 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 32 का, PM, आज आओ, next question करते है, question number 33, question number 33, histamine, histamine, basically, histamine, जो inflammatory mediator है, कहां से release होता है, बोला, जैन से, या macrophag से, या mast cell से, या sustentacular cell से, जालदी से बताओ, 33, भाई, देखो, अपन आधा जरनी, मतलब, बोलता है, one third cover कर लिए, इसी बात पर अगर आपका share बनता है, तो जरूर होता है, आप comment करो, instagram पे जाके tag करो, कुछ भी करो, ले इतना बड़ा दे दिया भाईया ने तो, भाईया ने तो इतना बड़ा दे दिया question, चलो कोई बाति या भी सीखेंगे, आपको क्या कोजना है, monocot stem, आपको क्या कोजना है, monocot stem, अब चलो आओ जाओ, सिखाता हू, monocot stem का जो hypodermis होता है, क्या होता है, सार मेरे, मेरे सबको पता है वसकुलर बंडल फॉसके बाद क्या पता था और क्या पता था फ्लोएंट पैरिंकायम इस अबसेंट तो क्या मिला एंसर गया नंबर भी मिला या नहीं मिला नंबर भी सबको मिला 34 का भी 35 नंबर करते हैं जालदी से एक दम जल्दी से 35, 35 ठोकने का भाया, the plant cell differ from animal cell, plant cell animal cell से क्या चीज में difference आ रहा है, जल्दी से बताए, plant cell के पास क्या है, the presence of large whack wall, animal cell के पास उत्ते बड़े-बड़े whack walls नहीं होते है, sir, sir, नहीं होते है उत्ते बड़े whack walls, so 35 का, क्या हो गया, मिला या नहीं मिला, yes, 35 कभी, ज plant cell के पास तो होता है न, chloroplast, plant cell के पास cell wall भी होता है, cellulosic, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 36, which of the following symmetry, symmetry is exhibited by echinoderm larva, echinoderm में क्या होता है, दो टाइप की symmetry मिलती है, एक बच्पन में मतलब, तुम्हारा larva में कुछ मिलता है, और adult में कुछ मिलता है, larva में क्या मिलेगा, जल्दी से फर्स्ट आती, अरे, रे, कोई बात ने, कोई बात ने, इधर आजाओ, ठीक है, which of the following symmetry is exhibited by echinoderm larva, क्या होता है, इसका जल्दी से comment, comment दिखना चाहिए, hello, hello everyone, so guys, those who are joining, everyone, hello, okay, इसका हैं से क्या होता, 36 का bilateral, 36 का bilateral, 37 करते हैं, time waste नहीं करेंगे, coconut, coconut is a droop fruit, एक दम मुँ से निक नहीं चाहिए, चलो, 38, 38 number, by free central placentation, placentation आपको याद रखना चाहिए, लेकिन free central को कैसे याद रखना है, free central को आपको याद रखना है, FDP, FDP, मतला free central मिलता है, dianthus में, और primrose में, so free central placentation is found in, ये, dianthus, सबको याद रहेगा, 38 का सी, 38 का सी, एक दम, एक दम, एक दम, जाल इसे पूचा है, cellulose, cellulose क्या चित से बनता है, cellulose, हमारा भाया, cellulose क्या चित से बनता है, हाओ, मैं सिखाता हूँ, cellulose is made up of beta-dglucose, beta-dglucose done, और क्या होता है, इसमें, इसमें, जो joining होता है, beta 1, 4 का होता है, किसका, 1 और 4 का होता है, तो 39 का क्या हो गया, beta का 1 और 4 का होता है and this is unbranched this is unbranched this is unbranched भाई अगर सौ पर नहीं वहना आज के क्लास में मजा नहीं आएगा यह आप जाके शेयर करो यार सौ पर आना चाहिए सौ पर होना चाहिए जल्दी करो फैंसर क्या हो गया cellulose is the most important constituent of plant cell which is made up of क्या होता है जल्दी से बता दो unbranched है beta 1 for glycosidic linkage डान समझ आया 39 का बी नेक्स question करते हैं 40 next question करते हैं एक सेकेंड एक सेकेंड नेक्स question के तरफ आगे बढ़ते हैं यह आरे भाई आजाओ ओके इसका question पूछा आप से grazing food chain में carnivorous carnivorous may be also referred as dash चलो आओ यह plant है plant is the primary producer उसके बाद इसको एक एक dear ने खा लिया यह dear क्या बन गया यह बन गया क्या बन गया जल्दी से बता दो यह secondary producer और मतला basically यह क्या primary consumer बन गया primary consumer अब इसको अगर आप यह आप को यह lion खा लिया या फिर वही जो भी carnivorous खा लिया यह क्या बना secondary consumer इसका एंसर क्या होता एक बार 40 40 का क्या होता 40 का D 40 का D 40 का D 40 का D चल यह आगे बढ़ते हैं 41 और यह question मेरे प्यारे दोस्तों के लिए आज आपको dedicated है यह question है यह आप खोजोगे आज सौरव शर्माइस का एंसर नहीं बोलने वाला यह आप बताओगे चलो correct match खोजना है correct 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 जल्दी जल्दी से correct खोजो ठीक है S phase S phase is related to DNA replication यह तो सही है ना yes यह सही था zygotene is related to synapses जल्दी जल्दी से बताओ इस cancer क्या होता 41 41 का comment में चाहिए मेरे को 41 का क्या होता और यहाँ पे यह मोहित जोशी जी देश के दिप्ती ने स्मोली ने अक्षता ने बहुत बच्चों ने comment किया 41 का क्या होता जल्दी से बताओ यह 41 का यह होता भाई G2 phase को qsend नहीं बोलते है qsend किसको बोलते है qsend कौन सा phase को बोल रहे थे g0 को बोल रहे थे ना सर तो 41 का यह बचा याद रखेगा z और s s ऐसे है z ऐसे z को उल्टा कर तो s बन गया तो a and b are correct चलो next question करते है 42 भाईया seed का size कैसे बढ़ जाता है seed का size बढ़ता है imbibition के थूर किसके थूर imbibition seed का size क्या चीछ से बढ़ेगा sir मेरे जल्दी से बताओ seed का size बढ़ेगा imbibition के थूर सबको समझ आया सबको समझा है 42 का c चलो 43 43 number question आप question matching करना है अपन matching खेलते हैं भाईया मजाएगा ddt जैसी बोला biomagnification मार दिया अपन ने बहुत बढ़िया uv ray बोला uv b rays होते है snow blindness को चिपका दिया अपन ने और कुछ बचागा VOD बोल धिया और और फासवट बोल दिया ये दो को जल्दी बता दो फासवट कहां पर जाएगा फासवट कहां पर जाएगा जाल्दी से बाकी है यार अभी तो दिल्ली पहुचे नहीं है अभी आ दी जंग बाकी है जल्दी से बता हो इंतर फैसिकुलर 2020 क्वेशनिंस क्या होता है ये ऐसे एक फैसिकल दो फैसिकल याद है यह डाइकाओ स्टैम गात कर रहा हूं आ या दा रहा है ओके यह यह एक फैसिकल दो इसके बीच जो केंबियम केंब संधिक करते हैं सर विचा वेट को देट is known as the cork and cork is dead, cork is dead, cork is dead, चलिए आगे बढ़ते हैं, 46, the cork cambium, the cork and the secondary cortex, तीनों को मिला के क्या बोलते हैं, तीनों को मिला देंगे तो अपन क्या बोलेंगे, cork cambium plus cork plus secondary cortex, तीनों को जोड़ के क्या बोलेंगे, 46 number, periderm, periderm, याद रहेगा, periderm, तीनों को जोड़ दिया, तो अपन ने क्या बोला, periderm बोल दिया, cork cambium plus cork plus secondary cortex is equals to periderm, एक दम ठोकने का like भाया, like ठोक दो, 47 number question, 47, micronutrient, सर जी अब आप से question पूछा गया, micronutrient, micro, याद करिया, micronutrient कितने थे, 8 थे, macronutrient 9 थे, total मिला, 17 हो गया, तो याद आ रहा होगा, micronutrient are important as macronutrient, बट कुछ कम amount में चाहिए, थोड़े कम amount में चाहिए, तो answer क्या हो गया, number A, हो गया, किसको नहीं समझ आया, 47 number, भाई, सबको समझ आ रहा है, सबको मज़ा आ रहा है तो, भाई, मज़ा आ रहा है तो एक like बनता है, भाई, एक like तो पक्का बनता है, चैनल तो subscribe करके रखा है, एक like कर दो, सौरव शर्मा की class में, खिक है, आगे बढ़ते हैं, question number 48, question number 48, and guys, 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 question number 48 पे पहुँच गए, light reaction में, photosynthesis, okay, इसमें NADPH2 और ATP, दोनो कहां पे बनता है, दोनो, याद रखेगा, non-cyclic में दोनो बनता है, cyclic वाले बिचारे में NADPH2 नहीं बनता है, cyclic वाले में सिर्फ ATP बनता है, याद रहेगा, non-cyclic में NADPH2 प्लस ATP, दोनो बनता है, सबको मिला 48 का A, 48 का A, 49, 49, 49 number question, which of the following hormone, दो synthesized, through synthesized, elsewhere, मान लो, hypothalamus में बना, और store हो गया, posterior pituitary में, तो क्या बचा answer, यल्दी बता दो, ADH, 49 का D, 49 का D, ADH, 49 का D, एकदम तगड़ा चल रहा है, 50 number question, 50 number, 50, भाई हम लोग half century पे पहुँच गया है, हम लोग half century पे पहुँचे यहाँ पे, 100 बच्चे नहीं होएं, क्या हो गया, क्या हो गया, बई है, क्लास में मज़ा नहीं आया है, क्या, मज़ा नहीं है, क्या, आपने share नहीं किया, Shareware करो, या, Shareware करो, जल्दी से, जल्दी से, Shareware करो, पचासवा नमबर का एंसर क्या होता नीट 2018 का question paper है और कितना rapid revision थी है बताओ पचास का क्या होता aminoacy derived hormone देखते एपिनेफरीन मारो देखते एपिनेफरीन मार दो एकडाइसन इस steroid hormone एकडाइसन इस steroid hormone चलो 51 lack of pulmonary surfactant भाई surfactant निया तो alveolus पूरा खुल नहीं पाएगा और alveolus अगर पिचक गया तो फिर क्या हो जाएगा that is known as rds rds respiratory distress syndrome तो अगर surfactant की कमी है तो क्या आ जाएगा answer rds 51 का d 51 का d चली यह नहीं होता 51 का सुमन जी change कर लो asthma में यह नहीं होता है asthma में क्या होता है asthma में inflammation होता है किसका bronchioles का bronchioles का inflammation होता है inflammation inflammation done okay 52 52 करें क्या 52 what is correct for blood group AB बहिए जल्दी से बता दो याद रखेगा ओ पर क्या होता है rbc पर no antigen ठीक है no antigens on rbc बट बोथ a and b antibodies are present emphysema cigarette smoking क्या emphysema में पता है क्या होता गुड़ीवनिंग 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 emphysema में क्या होता है आपका जो alveolus का जो walls है ना walls degenerate कर जाते है walls degenerate कर जाते है तो 52 का 53 पर बागते है 53 बाई kidney बाई पूरा kidney के बारे में बोले एक kidney जो है वह एक capsule से cover होता है उसका नाम क्या होता है उसका नाम होता है renal capsule उसका नाम होता है renal capsule सबको याद रहेगा 53 का भी भाई या ठोकने का like जलो 54 बाई अगर आपने hypothalamus पर injury कर दी if you have injured the hypothalamus if you have injured the hypothalamus तो फिर मेरे को जल्दी से बताओ क्या चीज का problem आजाएगा अगर hypothalamus में injury हुई तो क्या हो गया body temperature regulate नहीं कर पाओगे क्यों man क्योंकि जो body temperature regulation center है वहीं पे है बिचारे के पास hypothalamus के पास I think मजा आ रहे है मजा आ रहे है तो like ठोकना बनता है man like ठोकना बनता है you must have why एक like पैसे वैसे नहीं लगते like के like करो और अगर comment को आप लोग class को offline देख रहे हो अगर आप class को offline देख रहे हो please do man एक comment करना I really like मैं गुसरी ID से आके comments पढ़ता हूं इदर मजा आता है comments पढ़ने में आपके comments रीली अच्छे लगते है यार motivate करते है likes भी motivate करते है कि यार और ज्यादा करूं मैं मैंनत चलिए next question करते है 55 आपको बुला गया है tympanic membrane देखो tympanic अगर मैं उंगली डालू ना तो इधर से बहार से अंदर जा रहे हैं तो tympanic membrane मिलेगा पहले ठीक है मानलो tympanic membrane से क्या चीज़ लगा होना चाहिए miss लगा होना चाहिए M-I-S है ना यही था M मतलब मेलियस जुड़ेगा मेलियस जुड़ेगा फिर मेलियस से incus जुड़ता ह तो tympanic membrane से कौन चुड़ा है tympanic membrane से कौन चुड़ा है 55 का A याद रहेगा याद रहेगा यह नहीं रहेगा भाया जल्दी से बता दो याद रहे न चीए 55 का A ओके ओके और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं भाया प्यार से 56 number by glenoid cavity कहा होती है पता है आपके जो scapula है ना oc. scapula में सब्के बन रहे हैं इस से क्लेनigonid cavity खरते है यह रहनें है इस सबको समझ आया 56 का B 57 करते है 57 number question सब को याद हो गई है 57 pivot joint between atlas axis atlas or axis याद आया c1 vertebra और c2 c2 मतलब क्या है cervical one और cervical two कौन से टाइप का joint बना रहा है ओक्योग क्या गलत हो गया कोई बात नहीं कोहर जी सही कर लेंगे यार अपन तो क्या हो गया प्रिया जी ऐसे आखी उपर हो गई आपकी क्या हो गया मैं comments भी देख ले रहा हूं एक बार आप सभी के ओके चलिए 57 का क्या हो था it is a kind of synovial joint और कैसे टेप का synovial joint anyone pivot बताया था ना pivot joint बताया था पाइवर्ट चलिए आगे बढ़ते है 58 58 नंबर करें गया 58 बाया कितना स्पीड है अभी आदे गंटे भी साही से हुए आदे गंटे अपन 58 पर पहुंच गए है नेक्स टार्गेट रखेंगा किसी दिन कि 40 मिनिट या 45 मिनिट में 90 question रखना है तो बताना मज़ा आएगा मज़ा आएगा लेकिन उसके लिए आपको लाइक करना पड़ेगा उसके लिए आपको लाइक और शेयर करना पड़ेगा इस वीडियो पर कम से कम व्यूज आने चाहिए आप जितने जाद हो सके 58 अगर आपने हैनल्स लूप absent करवा द या ऑगर व्यूज वूमेंट साइनल जाइट ओके उखने चलिए बहुत बढ़या तो क्या हो जाएगा यूरीन कैसा रहे गा यूरीन कैसा डाइलूट रहेगा यूरीन डाइलूट रहेगा चलिए आगे बढ़ते हैं प्यार से 59 59 59 चलिए विच आप फॉलेंग पैर क्रें इस तो यह तो यह तो सई चीज है लेकिन गलत क्या क्या है इंशुलीन की डेफिशेंसी से क्या होता है इंसुलीन की डेफिशेंसी से diabetes mellitus होता है ठीक है उसके बाद thyroxine यह तो गलत लिए टीटेन ही नहीं होता ठीक है गलत उसके बाद parathyroid hormone से DM तो कभी हो गई नहीं ठीक है गलत है चलिए 60 560 अब एक question है स्पर्म आपने मानलों आप scientist हो आप सोच रहे हो भाया मैं चिंपैंजी का मिलाओंगा चिंपैंजी का sperm और human female का ovum लेकिन वो क्यों नहीं होगा भाया क्यों नहीं मतलब फ्यूज नहीं हो पाएगा normally fertilize क्यों नहीं कर पाएगा क्योंकि हर एक sperm के ऊपर एक receptor रह fertilizing present on ovum ठीक है अगर compatible नहीं वा तो उसमें fertilization नहीं होगा 60 का क्या निकला B 60 का B समझ में आया ना समझ में आया स्पीड बाग रहे है ना स्पीड बाग रहे है जल्दी से बताएं याद रिखेगा स्पर्म के उपर रहता है ठीक है आगे बढ़े क्या आगे बढ़ते हैं प्यार से आईए 61 नंबर गाई 61 नंबर question which of the following does not favor the formation of large quantity मतलब क्या कर रहा है जो यूरीन को ज्यादा amount में loss होने नहीं दे रहा याद करिए देखते हो ना कोई alcohol पी लेता तो बहुत ज्यादा यूरीनेट करता है कैफीन मतलब कॉफी पीते हो तो ज्यादा यूरीनेशयन होती है है ना और एनेफ एनेफ ङनेफ और एनेफ और रैनीन बच नंटिरियूरेटिक प्सास्टर क्या करता है यूरीन को निकालता था यूरीन को कहां से भैया बोलता था यूरीन को फोर्ज नैट्री यूरेसिस कर रहा है बतला बोला जाओ धक्के मारके याद आया तो 61 का यह होता है एंसर 62 पर भाते है जालदी से 62 विच आप दा लिउकोसाइट रिलीज हिस्टामिनेंड हेपारिन हिस्टामिनेंड हेपारिन रिलीज बाई जालदी से बता दो एक दम कमेंट आना चाहिए भर दो कमेंट आया क्या बेजोफिल सेल 62 का भी अब आते 63 63 नंबर क्वेश्चन 63 था हेपा 64 in stomach the gastric acid gastric acid मतलब HCL HCL is released by dash stomach में HCL कहां से release होता है जल्दी से बता दो 64 का बता दो यार HCL is released by gastrin releasing no peptic no acidic no parietal cell parietal cell are also known as oxyntic cell parietal cells are also known as oxyntic cell 64 का भी हो गया आगे बाग से एक सम्टेजी से 65 which of the following gastric cell indirectly help in erythropoiesis कैसे मतलब यह जो gastric cell है यह क्या निकालते है castles intrinsic factor क्या release करते हैं यह they releases castles intrinsic factor and castles intrinsic factor help in absorption of vitamin b12 absorption of vitamin b12 याद रहेगा castles intrinsic factor help in release of basically ultimately absorb करवाने में मदद करें क्या चीज अब्जॉब 65 का क्या हो जाता जल्दी से बता दो 65 का comment आया क्या ओके नहीं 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 क्या होता 65 का 65 का क्या होता डी पराइटल सेल का मतलब यह oxidantik सेल and they releases cif cif castles intrinsic factor 66 which of the following growth regulatory is known as stress hormone stress hormone किसको बोलते है abscissic acid a ba abscissic acid drop rot के समय drop हो गया यह stress के condition के समय plant में abscissic acid का level बढ़ जाता है और वो क्या करते है stomata को close कर देते हैं क्या करते है stomata को close कर देते हैं ऑके या पानी पीलो पानी आनि चलता है आपके लिए देखो मैं अगर इतना 30 भाग रहा हूना आप share कर सकते हैं इस class को जब इसकी recording मिलेगी आप इसको please share करना जितना जादा हो सके जितना जादा हो सके please अभी भी हमारे पास और question बाकी है 25 और बाकी है इतिक है ना चलिए आगे बढ़ते है 67 67 एक person है जिसका आई यह आई भी blood group है मतलब वह एपी blood group show कर रहा है मतलब क्या दिख रहा है इसमें इसमें इभी दिख रहा है बी दिख रहा है डॉमिनेंसी दिख रही है क्या इसमें इसमें को डॉमिनेंसी दिख रही है क्या को डोमिनेंट बतलब ये वाला और बी वाला दोनों यह एक दूखिस कर रहा है तो answer क्या हो गया 67 का B 67 का be modeling आपका भाई क्या आपका भाई कर रहा है आपका भाई भी MBS कर रहा है गलती से थीख है मैं सौरफ शर्मा MBS 30th student from Calcutta National Medical College and Hospital आगे बढ़ते हैं 68 number 68 number प्यार से medical technician उसने observe किया उसने observe किया bar body present है उसने observe किया एक blood smear में bar body present है ऑप अब बार बॉड़ी अगर present है तो वो क्या होगा नेल के पास बार बॉड़ी प्रेजेंट नहीं होता आप यहाँ पर इंस्टाग्राम पर मेरे message कर सकते हो जितना जल्दी हो सके याद रखेगा बार बॉड़ी नॉर्मल में नहीं मिलता उसके बाद बचा क्या नॉर्मल फीमेल रहेगी तो उसमें प्रेजेंस ऑफ बार बॉड़ी यस तो एंसर विल बी सी 68 का सी डां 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 69 करते हैं 69 और 69 बहुत लोगों का फेवरेट यह question हो सकता है in incomplete dominance is demonstrated in dash incomplete dominance किसमें किया गया है जल्दी बता जीचे 69 नंबर 69 जल्दी से बताए 69 का गलती से message भेज़े ना भेज दूंगा गलती से कोई पार नहीं इसका क्या होता incomplete dominance anti-renum majors 69 का यह सब कु समझ में आया क्या समझ में आया 69 का यह चलिए आगे बढ़ते हैं 70 नंबर question भाई देखो अभी अपने पास 15 minute है और 20 question है क्या लगता है 10 minute में करते हैं या 5 minute में 5 minute में try करें क्या let's ठोकते हैं 5 minute में 70 चलो आ जो भाई यह lacoperon के लिए question दिया है basically ribozyme ribozyme is basically क्या है यह nucleic acid है ribozyme is basically nucleic acid याद है आँ दूसरे को पकड़ते है पीटा गैलेक्टोसाइड इस क्या करता है lactose को break करता है नाम में आ रहा है गैलेक्टोसाइड इस तो obviously lactose को break कर रहा है चलो तो एका 3 हो गया एका 3 पे ताला लगा देते है पर्मियस क्या कर रहा है नाम में इस मतलब पर्मियस बढ़ा रहा है पर्मियस मतलब पर्मियस बढ़ा रहा है अरे रिचा उसमें explain का कुछ नहीं था basically क्या है वह नाम एक्जामपल एंटिरिनम मेंजर्स उसमें पर्मियस बढ़ा रहा है तो भी का 4 भी का 4 देखती ताला लगा दिया जाए नंबर B 70 का B 70 का B सर जी कहां से आपने मार दिया क्या कर दिया 70 का B 71 71 एक सेगेंड थोड़ा साफ कर दे स्लाइड को ओके आओ कलर चेंज करेंगा बढ़िया सा कलर ले कि आ जो चलो 70 कौन से 71 नंबर क्वेश्चन बच्चों आपकी स्क्रीन के सामने ग्राफ बिट्विजुल ऑफ डिफरेंट स्पीशिज वाई अलग-अलग स्पीशिज हो गया ना तो गाईज डैट इस नोग्राफ याद रखेगा आई-स और आटो किसको बोलते हैं आपने ही बॉटी का ठीक है आ अगर आपना मारकरी नहीं मिलता 72 72 ठोकने का 72 याद रखेगा अगर आप ब्रीडिंग क्रॉप फॉर इंप्रूव न्यूट्रिशनल मतलब उसके अंदर मानलो आयरेन की क्वांटिटी बढ़ा रहे हो या कोई चीज का इंप्रूफ कर रहे हो क्वांटिटी या कोई चीज क सारे enzyme mitochondrial matrix में होता है सारे enzyme except one that is known as that is known as succinate dehydrogenase inner membrane पे मिलता है inner membrane पे सबको याद रहेगा 73 का D सबको याद रहेगा आगे बढ़ते हैं प्यार से 74 भाई गोबर गैस बेसिकली क्या बोला है भाई बायो गैस बायो गैस गोबर रहे की बाता चलिया यह बायो गैस जो काउडंग से बनाते हैं यह किसके effort से वह यादा है खादी खादी village का नाम आ रहा होगा खादी village और आईये आ रहा है इंडियन agriculture research institute क्या 74 का क्या हो तब दोस्तों जल्दी से बताओ 74 का C KVIC यादा है KVIC नाम आना चीए 74 का C and guys ठोक्टे ठोक्टे आगे बढ़ गया 75 75 number मेरे दोस्तों तब process which makes a major difference तब process which makes a major difference याद रखेगा C4 plant के अंदर एक चीज अपसें होता है that is known as photorespiration photorespiration C2 cycle is absent in C4 plants एक दम मझे से 65 का क्या होगा 75 का 1 हो गया 75 का A आगे बढ़ते है 76 76 which of the enzyme molecular scissor molecular scissor किसको बोलते है किसको बोलते है molecular scissor restriction endonuclease 76 का A 76 हो गया 77 करे क्या 77 जालदी से बताइए अरे धन्यवाद कोई बात नहीं है आप लोग मजे करिए बस खाली 77 मजा रहे है ना यह हम लोग alternate days class लगाएंगे alternate days जिसे कि आपको भी मजा है मजा है आपको भी golden rice golden rice के बारे में बोलिए golden rice आ गया यह क्या करता है it has a transgenic rice having gene for pita carot in gene answer आगया number c 77 का c और और आगे बढ़े क्या 78 78 number question आपके screen के सामने क्या question है which of the following criteria does not does not pertain मतलब facilitate जो जो होता है ना facilitated transport उसके खिलाफ है यह याद रिखेगा facilitated क्या था यह यह passive था passive मतलब क्यासा होता है downhill होता है ना passive मतलब downhill transport यहां लिखेगा up hill यह गलत हो गया यह गलत है तो 78 का यह 78 का यह 78 का यह 79 करते है यह ग्रोमोजों क्या होता है यह एसे आ यहां पर क्रोमोजों क्या सिसे होते है क्यानेटोकोर क्या कवस्वाइब कर सक्विशास है बोल है नीट 2019 का इंवर्टेड इंवर्टेड पिरामिड ऑफ बायोमास इस फांद डैश एको सिस्टम मरीन यह सी में मिलता है इंवर्टेड पिरामिड ऑफ बायोमास एकदम ठोकने का 80 हो गया 10 more to go 10 more to go एकदम भागते हैं चलो आजाओ 81 एकसी तू सब्सक्राइशन आप से पूछा है सर एकसी तू कौनस है वन फाप्शन दिखते हैं सैंट्वरी रिजर्व नेशनल पाग्र क्राइब च्राइब प्रॉटेटिट्वर्ट प्रॉटें इंड प्रोटीन बोला है जली से देख्के मार यह मारीये मारिये क्या ओगया कोला कोला कोका कोला कोका कोला जल्दीचे बताएं टाइम से पहले हो जाएगा पेपर सर अरे अब भागेंगे न saja कोई बात निए क्या होता अ Tr touch का बता दो शर तो एंसर किया बचा एक ग्लिसराल और तीन फैर्टी असीडिक ऑलीव आईगा जल्दी से बता दो दिखा एक लिसरोल तीन फैटी एसेड का मॉल्लेकूल एतीछी का डी एतीछी का डी एतीछी का डी आरे साक्षि बास फास थीक है एतीछी का डी अगर आपको मेंसे और पस्नलाइजेशन चाहिए जरा सा उता है एक टच आप इंस्टाग्राम पर म याद आ गया 85 85 85 85 85 85 okay which of the following is common basically याद रहेगा एक्दम मज़ा आ रहे तो अरे रैनिन रैनिन क्या यार बच्चा वाला क्वेश्चन बताओ तो एक जन पेट में रहता है और एक जन तुम्हारे किडिनी से निकलता है खुश होगा है आज आज 86 करते हैं 86 चलो यह क्वेश्चन देई दिया number of abdominal segment in male and female cockroach 10 और 10 होते हैं याद रखना ठीक है 10 और 10 होते है equal male और female cockroach में 86 का यह होता ठीक है इक्वल होते है वो larva में change होता है larva में change आता है चली आगे बढ़ते है आगे बढ़ते है एक दम एक दम 86 हो गया हाँ 87 करते 87 87 okay calcium give rigidity to bone calcium bone को rigidity देता है और teeth को क्या चीछ के साथ calcium phosphate not carbonates याद रखना ने तो dissolve के चल जाएगा बया एक दम चल जाएगा ठीक है एक दम यह तो dissolve के चल जाएगा सर जी याद रखेगा that's way calcium phosphate के साथ बनाता है याद रहेगा 87 का 87 का C अब आ गई है घड़ी हमारे विदा लेने की और दो तीन question बे हम विदा लेंगे आपसे ओके अगर अच्छा लगा हो तो या प्लीज लाइक कर देना अगर एक question भी दिल को चूग गया हो या मेरे कुछ भी हो अच्छा लगा हो तो एक बार जरूर लाइक कर देना जरूर से लाइक कर देना okay 88 number करते है 88 material cell okay 88 कड़ी हो गया and आगे बढ़ते वे बस 89 number question reserved material in prokaryotic cell prokaryotes में reserved material क्या होता है reserved material in prokaryote cell is stored as inclusion bodies याद आया inclusion bodies 89 number question था अपना ये this was 89 this was 89 भाई देखो आपका भाई आपके लिए तका किया तो आप एक लाइक करी सकते हो definitely कर सकते हो ठीक है and आपके बढ़ते हैं एक नम यस capsule भी okay cute जाटनी जी आओ okay 90 number करते हैं और आज का last question ठीक है तो मेरे को शांती मिलेगी एक दम जल्दी बता दो 90 का अब जिसने like नहीं किया like कर देना and अगर instagram पर follow नहीं किया जाके follow कर देना आप उसको जॉइन कर लो मैं special classes भी इससे इससे बुलते हैं इससे अलग level पर करवाता हूं अलग level पर समझ रहे हो ना तो 90 का क्या हो जाता 90 का हो जाता भी 90 का हो जाता भी meocyte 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 done done meocyte takes place in meocyte done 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 okay एक और question आगे है लो मैं bonus लेके आ जाता हूं आपके लिए गलती से मैं आपके लिए गलती से bonus ले आता हूं ठीक है 91 कर लेते हैं 91 भी कर लेते हैं 91 number pollination in water hyacinth and water lily 91 number question water hyacinth अर water lily दों they're her hydro अंहित बने learners her ownPhoneผม na एक ये फानी वाली प्लांट है लेकिन इनमें वे फॉलीनेशन होता है 1 जो पॉलीनेशन उते हैं इन में लाया जाता है इंसेक्ट और विंड के थुरू इसमें क्या होता है इंसेक्ट और विंड के थुरू लाया जाता है किसके थुरू भाई इंसेक्ट और विंड के थुरू समझ में आया क्या समझ में आया क्या इंसेक्ट और विंड नॉट वाटर यहीं पर गिर जाते क्योंकि पता है मेज होत आव पोलेन को ना थोन गरतेें लिक्विड नायटरूजिन में कितने डिगरी इंग्दव जल्दी से बताईए अई धाधने डिगरी पोलेन सीड टाईए आ-प यह क्रेम एंग्डिकों सुआ अरे कहा गया नहीं है क्या जा नहीं है सरजी सॉरी 92 खत्म हो गया तैंक्यू सो मच थैंक्यू सो मच तुमारा हो रहा है ना ठीक है या खत्म हो गया क्वेशन दिपशे का हमारा तो नभ्बे का डील हुआ था हमारा 90 का डील हुआ था आपके भाई ने 92 करवा दिया चलो पाई देखो पांच मिनीट चाहले क्लास खतम कराई है मैंने इसी पर भाईया शेयर करना बनता है चलो बाई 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 सी यो सून ओके तिल देन भाईया कीप लनिगी फास लेंग बाई बाई